इस वीडियो में आप लोग को बताने वाला हूँ स्ट्रीट का जो स्ट्रीट लाइट होता है उसका वायरिंग कैसा होता है, आज इसी के बारे में बताने वाला हूँ। स्ट्रीट लाइट में एक्चुअली जो ऑटोमेटिक सिस्टम होता है वो तो टाइमर हो सकता है और नहीं तो जो दूसरा होता है नहीं तो सेंसर हो सकता है। वो कौन सा सेंसर होगा, जैसे कि वो जो सेंसर होता है जो धूप वाला सेंसर होता है जिसको हम बोलते हैं फोटो सेल। फोटो सेल जैसे कि अगर हमारा जो शाम होता है, शाम के टाइम में जब अंधेरा छाता है उस टाइम में हमारा जो सेंसर है वो एक्टिवेट होगा और उस टाइम में शाम के टाइम में हमारा लाइट चल पड़ेगा यानी जल जाएगा। और जब उजाला होगा यानी सुबह होगा उस टाइम में हमारा सेंसर है वो डीएक्टिवेट हो जाता है, वो बंद हो जाता है, उस टाइम में लाइट भी बंद हो जाता है। और दूसरा है टाइमर, यानी टाइमर हम जितने बजे के लगाएंगे उतने बजे हमारा लाइट जलने लगेगा और जितना बजे ऑफ पे लगाएंगे उतना बजे हमारा लाइट ऑफ हो जाएगा। तो सबसे पहले मैं दिखलाता हूँ, सबसे पहले हमने एक कॉन्टेक्टर के बारे में बता देता हूँ जो कि हमने इस वीडियो में यूज़ किया है कॉन्टेक्टर। ये कॉन्टेक्टर है ये, जिसमें कि आप देख सकते हैं ऊपर में चार टर्मिनल है और नीचे में चार टर्मिनल है। जो ये जो स्टार्टिंग का जो तीन टर्मिनल है, एक दो तीन, और नीचे का जो तीन टर्मिनल है ये लाइन है, यानी इसमें हम फेज सप्लाई दे सकते हैं। और जो लास्ट का जो टर्मिनल है जो देख रहे हैं ऊपर का सेवन लिखा हुआ है और नीचे की तरफ एट लिखा हुआ है, और यहाँ पे एक और नंबर लिखा हुआ है जो कि थर्टीन है और नीचे फोर्टीन है, यानी तेरह चौदह। यानी इस इसका मतलब ये हुआ ये एन ओ, ये एन ओ का टर्मिनल है, यानी कोई कंट्रोल वायर या इंडिकेशन वगैरह कनेक्ट करने के लिए इसको दिया गया है, हम इसको इमरजेंसी में यूज़ कर सकते हैं। और एक और यहाँ पे जो पॉइंट है, जो सेंटर में छोटा छोटा पॉइंट दिख रहा है, एक ये वाला पॉइंट है और नीचे एक ये वाला पॉइंट है। जो नीचे वाला पॉइंट है इस पे ऑलरेडी लिखा हुआ है ए टू, और जो ऊपर वाला पॉइंट में ऊपर लिखा हुआ है ऑलरेडी ए वन। तो ए वन का जो पॉइंट है उसमें फेज सप्लाई देते हैं और जो नीचे का जो पॉइंट है ए टू इसमें न्यूट्रल सप्लाई देते हैं, यानी कॉन्टेक्टर को ऑन ऑफ करने के लिए। और कॉन्टेक्टर का जो सेंटर है यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे एक छोटा सा इंडिकेशन के लिए एक बल्ब है, जो छोटा सा बल्ब है, जिस टाइम में कॉन्टेक्टर ऑन होता है उस टाइम में ये बल्ब यानी इंडिकेशन करने लगता है ये कॉन्टेक्टर ऑन है। अब एक और मैं बता देता हूँ ये टाइमर के बारे में, जो हम इस वीडियो में यूज़ किया है टाइमर। ये टाइमर है, ठीक है। ये टाइमर में चार टर्मिनल होता है, और भी जो डिफरेंट टाइमर है उसमें अलग अलग टर्मिनल है, लेकिन जो हमने यूज़ कर रखा है इसमें चार टर्मिनल है, चार टर्मिनल है। तो आप यहाँ पे डायग्राम भी बनाया हुआ है, ठीक है। और यहाँ पे हम देख सकते हैं ये जो टर्मिनल है जहाँ पे एल लिखा हुआ है ये कॉमन है, यानी यहाँ पे हमने फेज सप्लाई देनी है टाइमर को चलाने के लिए। और इसका जो नीचे वाला टर्मिनल है इसमें हम न्यूट्रल दे देंगे, नीचे वाला टर्मिनल में, यानी ऊपर वाला हम फेस और नीचे वाला में न्यूट्रल, जिससे हमारा टाइमर यानी जो घड़ी है ये चलने लगेगा। और बच जाता है ये, इसमें दो टर्मिनल है और इसमें हम ये दोनों है एनओ, यहाँ पे आप देख भी सकते हैं ये एनओ का टर्मिनल है, इसमें फेज सप्लाई इसमें भी दे देंगे। यहाँ से यहाँ पे एक वायर लाकर लूप भी कर सकते हैं और यहाँ से एक वायर लाकर हम कॉन्टेक्टर के ए वन टर्मिनल में हम लाके कनेक्ट कर देंगे। यानी जितने बजे हम लगाएंगे उतने बजे हमारा जो टाइमर है ये ऑन होगा और यहाँ से पावर सप्लाई हमारा जाएगा कॉन्टेक्टर के ए वन टर्मिनल में, कॉन्टेक्टर भी ऑन हो जाएगा। इस तरह से चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं और वीडियो को देखते हैं वीडियो में क्या है। तो हमारे वीडियो के एंड तक देखिए और हमारा वीडियो अच्छा लगेगा तो वीडियो को लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। तो चलिए हम वीडियो की तरफ चलते हैं। हम स्ट्रीट लाइट के बारे में बात कर रहे हैं। तो आपको मैं सबसे पहले बता दूं, ये हमारे पास ये स्ट्रीट लाइट है, हमने जैसे तैसे स्ट्रीट लाइट बना रखा है यहाँ पे, और यहाँ पे देख सकते हैं ये आर वाई बी यहाँ पे थ्री फेस का जो हमारा पावर सप्लाई है हमने इसको डिस्ट्रीब्यूट कर रखा है। और जैसे कि जो हमारा रेड वाला जो पावर सप्लाई है, यानी इसको हम आर बोलते हैं, ये आर वाले से हम तीन लाइट को लूप कर दिया है और जो बी है उससे हमने तीन लाइट को लूप कर दिया है और जो येलो वायर है उससे हमने तीन, यानी हमारे पास नौ लाइट है, एक फेस में तीन लाइट हमने कनेक्ट कर रखा है। अब चलिए हमने देखते हैं हमको क्या करना है। सबसे पहले हमारा जो ब्रेकर है इसमें हमें इनकमिंग पावर सप्लाई देना है, जैसे कि न्यूट्रल हो गया, तीन फेस हो गया, आर वाई और बी हो गया, ठीक है। उसके बाद हमें क्या करना है, इसी ब्रेकर से हमें तीन वायर को निकालना है, आर वाई बी, और कंडक्टर के ऊपर वाला जो टर्मिनल है उसमें लाके कनेक्ट कर देना है, ठीक है। इस तरह से जब हम कनेक्ट कर देंगे और कनेक्ट करने के बाद जो हमारा नेक्स्ट प्रोसीजर होगा वो भी मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। ये हमारे वीडियो को एंड तक देखते रहिए। अब हमें कनेक्ट करने के बाद हमें क्या करना है, जो कंडक्टर का जो नीचे वाला टर्मिनल है उससे हम लेकर वायर एमसीबी में हमें कनेक्ट कर देना है, जिससे हमें पावर सप्लाई लाइटों में देना है, ठीक है।
एक एमसीबी से हमने तीन लाइट को कनेक्ट कर रखा है। और मैं अभी बता देता हूँ, अभी एक एमसीबी से तीन लाइट में यहाँ पे कनेक्ट करेंगे। और पोलों में क्या होता है, पोल में यहाँ पे एक होल होता है, पोल के नीचे थोड़ा सा ऊपर में एक होल होता है, यहाँ पे भी एक एमसीबी लगा होता है। जितने एम्पियर का लाइट होगा उतने एम्पियर के हिसाब से एमसीबी लगा होता है। तो चलिए हम जो ब्लू वाला वायर है उसको भी हमने कनेक्ट करनी है, तो चलिए हमने इसको भी कनेक्ट कर लेना है। और करने के बाद अब हमने क्या करना है, यहाँ से आर वाई बी कहीं से भी एक वायर को हमें उठाना है। और उठाने के बाद जो टाइमर का जो कॉमन टर्मिनल है, जैसे कि आप पहले देखे हैं, उसमें लाके कनेक्ट करना है। और उसके बाद हमें क्या करना है, जो नीचे वाला जो एनओ, जो एनओ का टर्मिनल है, टर्म, जो टर्मिनल है टाइमर का, उसमें लाके कनेक्ट कर देना है, ठीक है। अब हमें क्या करना है, जो एनओ टर्मिनल का जो दूसरा टर्मिनल है टाइमर का, उससे हमें एक वायर को उठाना है और कंटेक्टर का ए वन जो टर्मिनल है उसमें लाकर कनेक्ट कर देना है, ठीक है। अब हमने इस तरह से कनेक्ट किया और कनेक्ट करने के बाद हमें क्या करना है, यहाँ से एक न्यूट्रल वायर को उठाएंगे और उठाने के बाद हम लाएंगे यहाँ पे और टाइमर का जो दूसरा टर्मिनल है जिसमें हमें ये कनेक्ट करना है, हमें टाइमर में भी इस तरह से कनेक्ट कर देना है। और इसी, इसी से हमने लूप बनाकर कॉन्टेक्टर का ए टू टर्मिनल में भी हमें न्यूट्रल को ले जाकर कनेक्ट कर देना है, ठीक है। इस तरह से हमारा इसका वायरिंग कंप्लीट हो रहा है। और यहाँ से हमने एक वायर को उठाना है। अब हमने लाइट के लिए पूरा तार को बिछा देना है, जैसे जैसे हम मैं बता रहा हूँ वैसे वैसे आप फॉलो करिए। अब हमने क्या करना है, यहाँ से एक रेड वायर को उठाएंगे और रेड वायर को उठाने के बाद हम लाइट में लाके कनेक्ट करेंगे, ठीक है। हम इस लाइट में यहाँ से एक न्यूट्रल दे दिया और यहाँ से फेस दे दिया, ठीक है। और यहाँ से ये लाइट कंप्लीट हो रहा है। अब हमें क्या करना है, यहाँ से एक और इसी लाइट से लूप लेंगे और लूप लेने के बाद इस लाइट तक लेके आएंगे, ठीक है। अब लाइट तक लेने के बाद अब यहीं से हम लूप कर देंगे और यहाँ से एक न्यूट्रल भी हमें लेकर यहाँ से कनेक्ट कर देंगे इस लाइट में। और उसके बाद हमें यहाँ से एक फेस लेकर कनेक्ट कर देनी है, एक न्यूट्रल भी लाकर यहाँ पे कनेक्ट कर देना है। इस तरह से हमारा जो रेड वाला जो पावर सप्लाई है, यानी जो फेस वन है, ये हमारा कंप्लीट हो रहा है। और हमको अब देखना है वाई। हम इस तरह से जो सेकेंड वाला हमारा जो ब्रेकर है सिंगल पोल का, हमें यहाँ से लेना है वायर और ले जाकर वहाँ पे कनेक्ट कर देना है। जैसे कि हमारा जो येलो वाला है, इससे भी हमें तीन लाइट को कवर करना है, एक ये है, दूसरा है और ये तीसरा है। यानी जैसे कि हम रेड वाला वायर से हमने किया है, उसी तरह से सेम इससे भी तीन लाइट को कवर करनी है। तो अभी हम देखते हैं, हम न्यूट्रल भी यहाँ पे लाकर कनेक्ट किया और उसके बाद हमें क्या करना है, यहाँ से एक हमने वायर उठाना है और इस लाइट में हमें कनेक्ट कर देना है जो येलो वायर है, और उसके बाद हम ब्लैक वायर भी कनेक्ट करेंगे। और इसके बाद यहाँ पे हमने येलो से एक और वायर को उठाएंगे जो कि इस लाइट में कनेक्ट करना है, और एक हमें यहाँ से न्यूट्रल भी कनेक्ट करनी पड़ेगी, तभी तो लाइट काम करेगा। और उसके बाद हमें यहाँ पे एक और वायर को कनेक्ट करेंगे और यहाँ से न्यूट्रल रहेगा, और उसके बाद ये न्यूट्रल जा रहा है इस लाइट एंड तक जाएगा। अब हम देखते हैं ये हमारा अभी छः लाइट कंप्लीट हो रहा है, तीन लाइट अभी बाकी है, जो कि हम जो ब्लू वाला सर्किट है अभी हम इसे कंप्लीट करेंगे, जिससे आप देख रहे हैं इस तरह से हमें कंप्लीट करनी है। और यहाँ से न्यूट्रल कनेक्ट किए और फेस कनेक्ट कर देना है, और यहाँ से न्यूट्रल और अगेन हमें फेस कनेक्ट करना है, फिर यहाँ से फेस और फिर यहाँ से न्यूट्रल। इस तरह से हमें लूपिंग कर देना है, यानी हम एक जगह पे सर्किट खींचेंगे और यहाँ से यहाँ, यहाँ से यहाँ, यहाँ से यहाँ, इस तरह से लूप कर देना है, जैसे कि आप लोग बिल्कुल आसानी से समझ पा रहे होंगे। तो हमारा ये वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो हमारे वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। अगर ऐसे ही वीडियो देखना चाहते हो तो हमारे चैनल पे जाकर हमारे वीडियो के नीचे कमेंट करिए, और फिर मैं नेक्स्ट वीडियो के लिए फिर मिलता हूँ।